Hello everyone and welcome back to my channel Learner's Hub. तो आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है Poststructuralism या Deconstruction के ऊपर। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ कि आज हम लोग किन किन एरियाज़ को कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि Poststructuralism या Deconstruction होता क्या है और इसकी शुरुआत कब और कहाँ से हुई। फिर हम लोग ये देखेंगे कि Poststructuralism किस तरीके से स्ट्रक्चरलिज्म से अलग है बाय यूजिंग सम एग्जाम्पल्स। उसके बाद फिर हम लोग Poststructuralism के कुछ मेजर आइडियाज़ को या उसे कुछ की फीचर्स को डिस्कस करेंगे और इसके साथ ही वो आइडियाज़ किस तरीके से स्ट्रक्चरलिज्म के आइडियाज़ से अलग हैं उनको देखेंगे। फिर हम लोग कुछ मेजर पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट और उनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स को डिस्कस करेंगे और लास्टली हम लोग ये जानेंगे कि पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट क्रिटिक काम कैसे करते हैं और इसका रियल लाइफ में या प्रैक्टिकल लाइफ में क्या इस्तेमाल है। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा टॉपिक है Poststructuralism, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो Poststructuralism को समझने के लिए हमें पहले ये समझना होगा कि स्ट्रक्चरलिज्म क्या होता है और स्ट्रक्चरलिज्म को समझने के लिए हमें पहले ये समझना होगा कि स्ट्रक्चर क्या होता है, तभी हम Poststructuralism के कंसेप्ट को अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। तो जैसा कि हमने पहले के वीडियोस में ये बात डिस्कस किया हुआ है कि इस दुनिया में हर चीज़, चाहे वो एक दीवार हो, चाहे वो एक सोलर सिस्टम हो, एक लैंग्वेज हो या एक पोइट्री हो, चाहे वो जो भी चीज़ हो, हर चीज़ का एक फिक्स स्ट्रक्चर या एक फिक्स पैटर्न होता है। तो इसे हम लोग एक एग्जाम्पल समझते हैं। तो मान लीजिए कि आपको एक दीवार खड़ी करनी है या एक दीवार तैयार करनी है, तो आप क्या करेंगे? आप सबसे पहले कुछ ईंटों को लेके आएंगे या ब्रिक्स को लेके आएंगे और फिर आप एक के ऊपर एक उन ईंटों को उनके स्पेसिफिक ऑर्डर में रखते जाएंगे जब तक कि वो दीवार तैयार नहीं हो जाती। तो अब ये जो ईंटें हैं वो असल में यूनिट्स हो गए, छोटे-छोटे यूनिट्स। और जब आप उन यूनिट्स को उनके स्पेसिफिक ऑर्डर में या उन्हें सही ढंग से रखते जाएंगे तब वो यूनिट्स एक बड़े से दीवार का या एक बड़े से स्ट्रक्चर का रूप ले लेता है। तो ठीक उसी तरह से अगर हम एक पोइट्री की बात करें तो एक पोइट्री भी स्ट्रक्चर होता है जो कि छोटे-छोटे यूनिट्स जैसे कि साउंड, फ्रेज, पंक्चुएशन और डिफरेंट वर्ड से फॉर्म होता है। तो अगर हम इन यूनिट्स में से किसी भी यूनिट को या किसी भी वर्ड को इधर से उधर कर देते हैं तो क्या होगा, या तो उस पोइट्री का मीनिंग चेंज हो जाएगा या फिर वो पोइट्री मीनिंगलेस हो जाएगा। तो कहने का यहाँ यही मतलब है कि स्ट्रक्चरलिस्ट जो हैं उनके अकॉर्डिंग इस दुनिया में हर चीज़ का एक फिक्स स्ट्रक्चर होता है, एक पैटर्न होता है या एक ढांचा होता है। तो ये तो हो गया स्ट्रक्चर के बारे में। और अब हम जान लेते हैं कि स्ट्रक्चरलिज्म क्या होता है। तो स्ट्रक्चरलिज्म जो है वो असल में एक ऐसी थ्योरी है या फिर कह ले एक ऐसा मेथड है जो कि सोशियोलॉजिस्ट यानी जो समाज के ऊपर या सोसाइटी के ऊपर स्टडी करते हैं, एंथ्रोपोलॉजिस्ट यानी जो ह्यूमन बिहेवियर के ऊपर स्टडी करते हैं, और लिंग्विस्ट जो कि लैंग्वेज के ऊपर स्टडी करते हैं, जैसे तमाम किस्म के लोग इस थ्योरी को या इस मेथड को यूज़ करके वो एक कल्चर के जितने भी जो तमाम पहलू होते हैं या फिर जितने भी जो एस्पेक्ट होते हैं।
वो उसे समझने की कोशिश करते हैं और उस कल्चर के नीचे जो अंडरलाइंग पैटर्न होता है या फिर जो स्ट्रक्चर होता है वो उसे समझने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। तो ये तो हो गया स्ट्रक्चरलिज्म के बारे में, जहाँ पर हमने ये देखा कि हर चीज़, चाहे वो ह्यूमन सोसाइटी हो, लैंग्वेज हो, पोइट्री हो, हर चीज़ का एक स्ट्रक्चर होता है, एक पैटर्न होता है, एक ढांचा होता है, जो कि स्ट्रक्चरलिस्ट क्रिटिक का मानना है। और अब हम देख लेते हैं कि Poststructuralism या Deconstruction क्या होता है। तो Poststructuralism जो है वो एक ऐसा लिटरेरी मूवमेंट है जो कि स्ट्रक्चरलिज्म के रिस्पॉन्स में या उसके खिलाफ निकलकर बाहर आया या एमर्ज हुआ था। और ये स्ट्रक्चरलिज्म के जितने भी जो थ्योरीज हैं ये उन सभी को मानने से इनकार करता है या रिफ्यूज़ करता है, और इसके साथ ही ये उसे क्रिटिसाइज़ भी करता है। तो Poststructuralism जो है उसे दो तरीक़ों से लिखा जाता है और इसका मीनिंग जो है वो भी अलग-अलग होता है। पहला तो Poststructuralism विथ हाइफन यानी पोस्ट हाइफन स्ट्रक्चरलिज्म लिखा जाता है, और दूसरा Poststructuralism विदाउट हाइफन लिखा जाता है। तो Poststructuralism विथ हाइफन जो है वो बेसिकली एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड को डिनोट करता है जो कि स्ट्रक्चरलिज्म के बाद आया, और Poststructuralism विदाउट हाइफन से इनका मतलब है Poststructuralism के जो फीचर्स हैं और उसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो। तो यहाँ पर यही एक बेसिक सा डिफरेंस है इन दोनों के लिखने के तरीकों में। एक तो टाइम पीरियड को रिफर करता है और दूसरा उसके फीचर्स या उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को डिनोट करता है। और अब हम लोग देख लेते हैं कि Deconstruction क्या होता है, क्योंकि ये भी Poststructuralism से ही जुड़ा हुआ है। तो Deconstruction जो है वो एक ऐसा अप्रोच है या एक ऐसा अटेम्प्ट है जो कि एक टेक्स्ट और उसके मीनिंग के बीच के रिलेशन को समझने की कोशिश करता है, यानी किसी चीज़ को तोड़ मरोड़ कर या उसे पूरी तरह से खोल कर उस चीज़ को अलग-अलग तरीके से समझने की कोशिश करना या उसे अलग-अलग एंगल से इंटरप्रेट करने की कोशिश करने को ही हम Deconstruction कहते हैं। तो इसे हम लोग और बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। तो मान लीजिए कि आप एक ग्रुप में बैठे हुए हैं और उस ग्रुप में सभी लोगों को एक बुक दी गई पढ़ने के लिए। तो उस बुक को पढ़ने के बाद सभी लोग उस बुक के बारे में अपने अपने तरीके से इंटरप्रेट करने लगते हैं या फिर अपने अपने तरीके से उसे दिखाने की कोशिश करते हैं या अपना अपना राय देते हैं। तो यहाँ पर बुक का जो लैंग्वेज है वो एक ही है और इसके साथ ही वो बुक का जो राइटर का जो इंटेंशन है वो भी एक है, पर लोगों का जो इंटरप्रिटेशन है वो अलग-अलग है, क्योंकि लोगों के माइंड में जो इमेज जनरेट होता है उस लैंग्वेज को पढ़ने के बाद वो अलग है, because of their own experiences and because of their own images stored in their brain. तो इसी अलग-अलग एंगल से एक ही चीज़ को इंटरप्रेट करने को हम Deconstruction कहते हैं। और अब हम बात कर लेते हैं कि इसकी शुरुआत कब हुई। तो Poststructuralism जो है उसकी शुरुआत बेसिकली लेट 1960s में फ्रांस में हुई थी, और ऐसा माना जाता है कि jacques derrida के एक एसे जिसका नाम structure sign and play in the discourses of human sciences था, उस एसे के एक यूनिवर्सिटी कॉन्फ्रेंस में प्रेजेंटेशन के बाद ही ईयर 1966 में Poststructuralism की शुरुआत हुई। तो ये तो हो गया Poststructuralism के कॉन्सेप्ट के बारे में और इसके ओरिजिन के बारे में। तो चलिए अब हम लोग ये देख लेते हैं कि स्ट्रक्चरलिज्म और Poststructuralism के बीच में क्या डिफरेंस है और इसके कुछ अच्छे एग्जाम्पल्स क्या हो सकते हैं।
तो सबसे पहले तो आता है इनका ओरिजिन। तो जहाँ पर स्ट्रक्चरलिज्म जो है वो लिंग्विस्टिक्स से ओरिजिनेट हुआ है, वहीं दूसरी तरफ Poststructuralism जो है वो फिलॉसफी से इमर्ज हुआ है और इसके साथ ही ये पोस्ट मॉडर्निज्म से भी काफ़ी ज़्यादा रिलेटेबल है। फिर जहाँ पर स्ट्रक्चरलिज्म एक Literary theory है, वहीं दूसरी तरफ Poststructuralism एक लिटरेरी मूवमेंट है which emerge in response to structuralism. फिर जहाँ पर स्ट्रक्चरलिज्म एक सिस्टमैटिक तरीके से डेटा को कलेक्ट करके वो चीज़ों को समझने की कोशिश करता है, वहीं Poststructuralism ये कहता है कि किसी भी चीज़ के सिक्योर नॉलेज को समझना या उसे हासिल करना मुश्किल है। फिर जहाँ पर स्ट्रक्चरलिज्म ये मानता है कि ये दुनिया एक लैंग्वेज के थ्रू या एक भाषा के थ्रू ही कंस्ट्रक्ट किया गया है और रियलिटी को समझने के लिए यही एक सिस्टमेटिक ऑप्शन है, तो वहीं Poststructuralism का ये मानना है कि रियलिटी खुद ही टेक्सचुअल है या टेक्स्ट बेस्ड है। और last and the most important difference ये है कि जहाँ पर स्ट्रक्चरलिज्म ये मानता है that everything has a fix structure, point और सेंटर, वहीं दूसरी तरफ Poststructuralism इस बात को मानने से इनकार कर देता है। उसका ये मानना है that nothing is fixed and there is nothing which is absolute, यानी पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट का ये मानना है कि किसी भी चीज़ का फिक्स स्ट्रक्चर या सेंटर नहीं होता है, everything keeps on changing and shifting. तो इसे हम लोग एक एग्जाम्पल समझते हैं। तो मान लीजिए कि एक पोइट्री है और उसमें कुछ लाइंस लिखे हुए हैं, तो स्ट्रक्चरलिस्ट जो है उनका ये कहना है कि पोइट्री एक स्ट्रक्चर है और जो वर्ड्स और बाकी की चीज़ें हैं वो यूनिट्स हैं। तो जब हम इन यूनिट्स को उनके स्पेसिफिक ऑर्डर में अरेंज करते हैं तब एक कोर मीनिंग क्रिएट होता है। पर पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट जो हैं उनका ये मानना है कि उस पोइट्री का सिर्फ एक ही कोर मीनिंग नहीं होता है या एक ही फिक्स पॉइंट नहीं होता है। तो उनका ये कहना है कि अगर हम उस पोइट्री में किसी वर्ड को रीड करते हैं, जैसे कि उस पोइट्री में एक वर्ड है रेड, तो उस रेड वर्ड का काफ़ी सारा मल्टीपल मीनिंग हो सकता है। अगर हम उस वर्ड को डीकंस्ट्रक्ट करते हैं तो रेड का मतलब लव हो सकता है, रेड का मतलब रोज़ भी हो सकता है और रेड का मतलब डेंजर भी हो सकता है। तो उसका कुछ भी मीनिंग हो सकता है। तो उनका यही कहना है कि किसी भी चीज़ का फिक्स पॉइंट नहीं होता है। जैसे कि हमारा हार्ट बीट, अगर हम अपने हार्ट बीट को या अपने पल्स रेट को ध्यान से ऑब्जर्व करते हैं तो हम ये पाएंगे कि वो भी हमेशा चेंज होते रहते हैं, या फिर हमारी आवाज़ वो भी कभी एक जैसी नहीं रहती है, उसकी भी टेक्सचर हमेशा चेंज होती रहती है। तो पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट का यही कहना है दैट नथिंग इज फिक्स्ड। तो ये तो हो गया कुछ बेसिक्स और difference between structuralism and poststructuralism. और अब हम लोग देख लेते हैं कि Poststructuralism के ऐसे कौन से की आइडियाज़ हैं या फिर ऐसे कौन से की कंसेप्ट्स हैं जो कि स्ट्रक्चरलिज्म के थ्योरीज को काउंटर अटैक करते हैं। तो जैसा कि हमने पहले के वीडियोस में ये बात डिस्कस किया हुआ है कि स्ट्रक्चरलिज्म के जो फादर थे फर्डिनेंड डी सॉसुरे, उन्होंने थ्री सिग्निफिकेंट या थ्री इंपॉर्टेंट मूव्स को इंट्रोड्यूस किया था, जिसमें से जो थर्ड मूव था वो था बेसिकली आर्बिट्रेरीनेस के ऊपर।
यानी जो वर्ड्स हैं और उनके जो मीनिंग है वो नेचुरल नहीं बल्कि उन्हें क्रिएट किया गया है। हम ह्यूमंस के द्वारा ही उसे रिपीटेटिव यूज़ करके और उसे कन्वेंशंस के थ्रू उन्हें क्रिएट किया गया है। और उसमें ही एक और लाइन आता है जो कि कहता है that language is a system of signs, यानी जो भाषा है वो पूरा एक सिस्टम है साइंस का। तो अब साइन क्या होता है? तो साइन को हम बेसिकली कह सकते हैं एक तरह का सिंबल या चिन्ह जो कि दो चीज़ों के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है, जिसमें पहला आता है सिग्निफायर और दूसरा आता है सिग्निफाइड। तो सिग्निफायर जो है वो बेसिकली हम किसी भी वर्ड या उसके साउंड को कहते हैं, और सिग्निफाइड का मतलब है जो मेंटल इमेज या फिर जो मेंटल कंसेप्ट जो हमारे दिमाग में क्रिएट होता है उस वर्ड को पढ़ने के बाद या उस साउंड को सुनने के बाद उसे हम लोग सिग्निफाइड कहते हैं। जैसा कि एक वर्ड है एप्पल, तो उस एप्पल वर्ड को सुनने के बाद या उस एप्पल वर्ड को पढ़ने के बाद आपके दिमाग में जो इमेज क्रिएट होता है या फिर जो मेंटल इमेज कंसेप्ट आपका रेडी होता है उसे हम सिग्निफाइड कहते हैं। तो ये तो हो गया सिग्निफायर और सिग्निफाइड का concept. But post structuralist Roland Barthes जो है उनका ये मानना है that there is nothing called absolute signified because every signifier may lead us to a new signifier, so signifieds are actually signifier only. तो इसे हम एक एग्जाम्पल समझते हैं। तो मान लीजिए कि एक वर्ड है लायन, तो उस वर्ड लायन को पढ़ने के बाद या उस वर्ड लायन को सुनने के बाद आपके दिमाग में जो मेंटल कंसेप्ट क्रिएट होता है या फिर जो इमेज रेडी होता है उस वर्ड को सुनने के बाद, उसे हम सिग्निफाइड कहते हैं। पर पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट जो हैं उनका ये मानना है कि ये जो वर्ड है लायन, उसे सुनने के बाद या उसे बोलने के बाद ऐसा भी तो हो सकता है कि हम किसी दूसरे वर्ड के बारे में सोचने लगे। जैसे कि लायन जो वर्ड है वो सिंबलाइज करता है किंगशिप को, तो ऐसा भी तो हो सकता है कि हम ये जो लायन वर्ड है उसे सुनने के बाद हम किंग के बारे में सोचने लगे, और किंग सिंबलाइज करता है क्राउन को, तो हम क्राउन के बारे में सोचने लगे, या फिर उसके बाद हम टेरिटरी या फिर नेशन के बारे में सोचने लगे। तो ये जो प्रोसेस है ये एंडलेस है और ये प्रोसीडियर का कभी अंत नहीं होगा। तो इसीलिए पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट ये मानते हैं that all signifieds are actually signifier only and one signifier leads us to another signifier. So there is no fixed और एब्सोल्यूट सिग्निफाइड और एनी फिक्स्ड मीनिंग। और इसी चीज़ को हम आगे चलकर logocentricism भी कहते हैं, यानी there is no fix centre. और फिर इसी शिफ्ट इन थ्योरी को इंडिकेट करने के लिए फ्रेंच फिलोसोफर jacques derrida ने इस वर्ड डिफरेंस को इंट्रोड्यूस किया, जो कि दो वर्ड के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है, जिसमें पहला है डिफरेंस यानी something which is not alike, और दूसरा है deferral mean something which is in continuation. तो इसे भी हम एक एग्जाम्पल समझते हैं। तो मान लीजिए कि तीन वर्ड है कैट, बैट और हैट। तो यहाँ पर पहला जो वर्ड है इन तीनों में सी बी एच, वो तीनों चेंज हो रहा है, पर बाकी का जो वर्ड है ए टी वो तीनों में ही कांस्टेंट है और वो कंटिन्यूअसली चल रहा है। तो इसी डिफरेंस प्लस कंटिन्यूएशन को ही हम डिफरेंस कहते हैं।
फिर नेक्स्ट आता है बाइनरी ऑपोजिट्स का कंसेप्ट। तो स्ट्रक्चरलिस्ट जो है वो बेसिकली बाइनरी ऑपोजिट्स में बिलीव करते हैं और उनका ये मानना है कि ये बाइनरी ऑपोजिट्स जो हैं वो हमें चीज़ों को और बेहतर तरीके से समझने में हमारी मदद करते हैं। तो जैसा कि डे और नाइट, तो दिन को समझने के लिए हमें रात को भी समझना और उसे भी एक्सपीरियंस करना ज़रूरी है। पर पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट जो हैं वो इन बाइनरी ऑपोजिट्स को रिजेक्ट करते हैं। उनका ये कहना है कि टेक्नोलॉजी इतना ज़्यादा इवॉल्व हो चुका है और इतना ज़्यादा एडवांस हो चुका है कि अब दिन और रात में कोई फ़र्क नहीं रह गया है, क्योंकि अब रात में भी दिन की तरह ही रोशनी रहती है और अब रात में भी लोग दिन की तरह ही काम करते हैं। फिर इसी तरह से एक और बाइनरी ऑपोजिट का एग्जांपल है मेल और फीमेल का। तो जैसा कि हमें मेल के फीचर को समझने के लिए हमें फीमेल के कैरेक्टरिस्टिक्स को जानना भी ज़रूरी है, पर यहाँ पर जो पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट हैं उनका ये मानना है या ये कहना है कि अब मेल और फीमेल में भी अब ज़्यादा डिफरेंस नहीं रह गया है, क्योंकि एक फ़ीमेल के अंदर भी एक मेल के कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं और एक मेल भी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की मदद से वो फीमेल में कन्वर्ट हो सकता है। तो पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट इस बाइनरी ऑपोजिट को मानने से इनकार करते हैं। फिर इसके बाद आता है राइटिंग और स्पीच का कंसेप्ट। तो पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट का इस बारे में ये कहना है that both speech and writing are complementary to each other, यानी दोनों ही स्पीच और राइटिंग एक दूसरे के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। पर वहीं दूसरी तरफ स्ट्रक्चरलिस्ट का ये मानना है that speech is more superior to writing. तो इस चीज़ को भी हम एक एग्जाम्पल समझते हैं। तो स्ट्रक्चरलिस्ट क्रिटिक जो है उनका ये कहना है कि जब एक बच्चा बड़ा होता है तब वो पहले बोलना सीखता है, उसके बाद ही वो लिखना सीखता है। पर पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट का ये कहना है कि नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि राइटिंग जो है वो स्पीच को कम्प्लीमेंट करता है या सप्लीमेंट करता है, तभी वो बच्चा बोल पाता है। तो अगर हम उस बच्चे को ऐसा कोई इमेज दिखाएं तब वो बच्चा उस इमेज को प्रोनाउंस नहीं कर पाएगा, क्योंकि उस बच्चे के दिमाग में पहले से वो इमेज या पहले से वो राइटिंग मौजूद नहीं है, इसीलिए वो नहीं बोल पाएगा। तो उनका ये कहना है that both writing and speaking are complementary to each other. तो ये तो हो गया पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म के कुछ की आइडियाज़ के बारे में और उनके कुछ की कंसेप्ट्स के बारे में। तो चलिए अब हम लोग देख लेते हैं कुछ मेजर या सिग्निफिकेंट पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट और उनके वर्क्स के बारे में। तो वैसे तो बहुत सारे पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट क्रिटिक हैं, पर उनमें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये हैं, जिनमें सबसे पहले आते हैं jacques derrida और रोलन बार्ट्स, क्योंकि यही वो दो ऐसे व्यक्ति हैं जो कि सबसे ज़्यादा क्लोजली एसोसिएटेड थे या उससे जुड़े हुए थे during the emergence of post structuralism. और एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि रोलन बार्ट्स जो हैं वो पहले स्ट्रक्चरलिस्ट हुआ करते थे, पर बाद में वो पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट में कन्वर्ट हो गए, और ये उनके एक essay the death of author से साफ जाहिर होती है। और जहाँ पर वो ये कहते हैं कि एक टेक्स्ट जो है वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट होता है या फ्री होता है नेचर में, और वो एक ओपन सोर्स होता है जिसे हम लोग अलग-अलग तरीके से इंटरप्रेट कर सकते हैं because of its fluid nature. फिर इसी तरह से jacques derrida के भी कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं, जैसे कि स्पीच एंड फिनोमेना of grammatology and writing and difference, जिसमें से ऑफ ग्रामेटोलॉजी जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक्स में से एक माना जाता है, जहाँ पर वो ये डिस्कस करते हैं कि कैसे स्पीच और राइटिंग एक लैंग्वेज के फॉर्म को डेवलप करती है। फिर इसी तरह से बाकी के पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट हैं जैसे कि मिकेल फुको, उनके भी काफ़ी पॉपुलर वर्क है like what is an author, the birth of the clinic, जहाँ पर वो पावर और सेक्सुअलिटी की बात करते हैं। फिर जैक लकान के वर्क्स हैं जैसे कि ऑन फेमिनिन सेक्सुअलिटी, इक्रेट्स। उसके बाद फिर जूलिया क्रिस्टेवा हैं जो कि एक बुल्गेरियन फ्रेंच फिलोसोफर हैं और वो दोनों ही स्ट्रक्चरलिस्ट और पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट थॉट में आगे रही हैं। तो सिर्फ यही नहीं बल्कि ऐसे बहुत सारे वर्क्स हैं जो कि Poststructuralism पर बेस्ड हैं, पर उन सभी वर्क्स को काउंट करना मुश्किल है, तो इसीलिए मैंने सिर्फ उन्हीं वर्क्स को काउंट किया जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अब हम लोग देख लेते हैं कि आखिर पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट क्रिटिक काम कैसे करते हैं। तो पोस्ट स्ट्रक्चरलिस्ट जो है वो बेसिकली एक टेक्स्ट को लेकर, चाहे वो पोइट्री हो या नोवेल हो या कोई भी टेक्स्ट हो, वो एक टेक्स्ट को लेकर उसे डीकंस्ट्रक्ट करने की कोशिश करते हैं या वो उन्हें अनमार्क्स करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो सिर्फ वही नहीं पढ़ना चाहते या वही नहीं देखना चाहते जो कि एक पोइट्री के या एक नोवेल के ऑथर ने उसमें लिखा हुआ है या वो उसमें दिखाना चाहते हैं। वो उस टेक्स्ट को डीकंस्ट्रक्ट करके या डी असेंबल करके वो उसमें से एक नया मीनिंग निकालना चाहते हैं और उसे नए नए तरीके से इंटरप्रेट करना चाहते हैं ताकि उसमें से वो कुछ नया डिस्कवर कर सके। दूसरी बात ये कि वो इस फिक्स सेंट्रिसिज्म के आइडिया को चैलेंज करते हैं जो कि ये कहता है that everything has fix structure और अ मीनिंग। तो उनका ये कहना है that nothing is fix और यूनाइट, एवरीथिंग हैज़ डिसयूनिटी और ब्रेक्स इन इट। इसीलिए वो हर चीज़ के अंदर डिसयूनिटी को सर्च करते हैं, शिफ्ट्स को सर्च करते हैं, so that they can interpret it in a new way. और इसी चीज़ को हम play in the text भी कहते हैं, यानी किसी फिक्स स्ट्रक्चर को या किसी वर्ड को डीकंस्ट्रक्ट करके उसमें से ही नए मीनिंग्स को निकालना। और फिर इसी चीज़ को दोबारा से derrida ने अपने एक वर्क ऑफ ग्रामेटोलॉजी में ये कहा है that nothing is outside the text, यानी कोई भी चीज़ टेक्स्ट के बाहर नहीं होता, हमें बस उस टेक्स्ट को डीकंस्ट्रक्ट करने की ज़रूरत होती है और उसे अलग नज़रिए से या अलग एंगल से देखने की ज़रूरत होती है, और फिर हम उन्हीं टेक्स्ट के अंदर नए चीज़ों को जनरेट कर पाएंगे, नए मीनिंग्स को खोज पाएंगे। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि मैं आपको पहले बताना भूल गया वो है aporia के बारे में। तो aporia एक काफ़ी पॉपुलर डीकंस्ट्रक्टिव टर्म है जिसका मतलब है एक ऐसा सिचुएशन जहाँ पर आप बिल्कुल फ्रीज हो जाओ और जहाँ से आप कोई फर्दर प्रोग्रेस ना कर सको। तो ये बेसिकली एक नॉट को डेजिग्नेट करता है या फिर एक गांठ को बताता है, जैसा कि हमें रस्सी में देखने को मिलता है। तो ठीक उसी तरह से एक टेक्स्ट में भी नॉट आ सकता है जिसे सॉल्व करना इम्पॉसिबल हो, क्योंकि उस टेक्स्ट में जो कहा गया है या फिर जो लिखा गया है वो सेल्फ कॉन्ट्राडिक्टरी हो सकता है, यानी वो अपने ही वर्ड्स को कॉन्ट्राडिक्ट करता हो, जिसकी वजह से एक डाउट या अनसर्टेनिटी क्रिएट हो जाता है। और जिसका एक अच्छा एग्जाम्पल हमें एलिजाबेथ बैट की एक फेमस पोएम में मिल जाता है, जिसमें वो लिखती हैं how do I love thee, यानी कैसे मैं तुमसे प्यार करूं। तो इस तरह के लाइंस एक डाउटफुल सिचुएशन को क्रिएट करते हैं जिसे हम aporia कहते हैं।
और अब हम फाइनली ये डिस्कस कर लेते हैं कि Poststructuralism की जो थ्योरी है वो रियल लाइफ में या प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे काम करता है या इसका क्या इस्तेमाल होता है। तो Poststructuralism जो है वो बेसिकली Deconstruction को यूज़ करके वो नए नए चीज़ों को डिस्कवर करता है। तो ठीक उसी तरह से हम भी इस चीज़ का इस्तेमाल करके हम एक टेक्स्ट को या एक वर्क को डीकंस्ट्रक्ट कर सकते हैं और फिर हम उन चीज़ों में से नए नए मीनिंग्स को डिस्कवर कर सकते हैं। हम इसे अपने रियल लाइफ के साथ भी कनेक्ट करके हम ये देख सकते हैं कि हमने कहाँ अपनी लाइफ में गलतियाँ की और फिर हम उन्हें सुधारने की कोशिश कर सकते हैं। फिर हम इनको यूज़ करके उन सारे फिलॉसफीज़ को या उन सारे आइडियोलॉजीज़ को भी चैलेंज कर सकते हैं और उनमें से नए मीनिंग्स को डिस्कवर कर सकते हैं। जैसे कि पहले ये माना जाता था कि सन अर्थ का चक्कर लगाता है, पर बाद में जब इस थ्योरी को डीकंस्ट्रक्ट किया गया तब हमें पता चला कि असल में अर्थ सन का चक्कर लगाता है। तो Deconstruction जो है वो लाइफ के हर चीज़ में इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इस तरह से ये वीडियो ख़त्म होता है और मुझे पता है कि ये टॉपिक जो है ये स्ट्रक्चरलिज्म से भी काफ़ी ज़्यादा कम्प्लेक्स है, पर फिर भी मैंने ये कोशिश किया है कि मैं आपको हर एक चीज़ सिंपल से सिंपल लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ एंड थैंक्स फॉर watching.